अक्षय कुमार और सलमान खान जैसे स्टार्स के साथ काम कर चुकी एक्ट्रेस हुई cyber fraud का शिकार। मैं बात कर रही हूँ 90s की पॉपुलर एक्ट्रेस जो अब एक पॉलिटिशियन है, nagma की। nagma के साथ cyber fraud हुआ। फ्रॉडस्टर्स ने बहुत ही स्मार्ट तरीके से nagma को ठगा। nagma ने अपना स्टेटमेंट दिया जिसमें उन्होंने बताया कि उनके फ़ोन पर एक नंबर से एक मैसेज शेयर किया गया। उस मैसेज में एक लिंक था। ये जो फ़ोन नंबर था ये किसी पर्सनल नंबर से नहीं बल्कि बैंक के जो नंबर्स होते हैं वैसा नंबर था और वहाँ से ये लिंक आया था। इस लिंक पर मैंने क्लिक किया तो उसके बाद मुझे एक कॉल आया जिसमें सामने वाले ने अपने आप को बैंक का कर्मी बताया और कहा कि आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट्स अपडेट करने हैं और उसी के लिए इस लिंक पर आपको क्लिक करने के लिए कहा गया था। डिटेल्स मैं अपने एंड से अपडेट कर दूंगा, आप बस अपना बैंक का लॉगिन बताइए। जिसके बाद उस बंदे ने नेट बैंकिंग के जरिए nagma के बैंक Account में लॉगिन किया। उसने केवाईसी अपडेट करने के बजाय खुद के Account नंबर को एज अ बेनिफिशियरी ऐड किया और उसके बाद nagma के Account से एक लाख रुपए की रकम ट्रांसफर कर ली। nagma का कहना है कि उनके पास धड़ल्ले से ओटीपी आ रहे थे जबकि वो कोई ट्रांजैक्शन कर ही नहीं रही थी। nagma ने यह भी बताया कि जैसे ही मैंने उस लिंक पर क्लिक किया उस बंदे के पास मेरे फ़ोन का रिमोट एक्सेस चला गया, जिसके बाद वो डिटेल्स लेता गया और मेरे Account से छेड़छाड़ करता गया। nagma का कहना था कि मैंने तो एक लाख रुपए ही गंवाए हैं, लेकिन लोगों को इस वक्त सतर्क रहने की ज़रूरत है। nagma ने पुलिस में कंप्लेंट कर दी है, जिसके बाद पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है। nagma ने सलमान खान के साथ बागी फिल्म से बॉलीवुड में डेब्यू किया था और अक्षय के साथ वो suhag फिल्म में नजर आ चुकी है।